Hello friends, welcome to Ash Academy. तो फ्रेंड्स अभी आ, कुछ समय से JEE mains का एग्ज़ाम चल रहा था। तो देखो JEE mains जो का एग्ज़ाम जो होता है वो भी N T A, N D A जो हमारा एन टी ए है वही कंडक्ट कराती है, और हमारा जो NEET का एग्ज़ाम होता है वो भी एन टी ए ही कंडक्ट कराती है। तो जो NEET का क्वेश्चन आता है उसमें कुछ ना कुछ सिमिलैरिटीज़ जो रहता है JEE mains के जैसा, कुछ ना कुछ सिमिलैरिटीज़ जो है वो देखा जाता है, ठीक है। तो आज हम इस वीडियो में यही बात करने वाले हैं कि जो हमारा इस साल जो JEE mains हुआ है उसके क्वेश्चन से हमें क्या अनुमान लग रहा है कि NEET का जो 2024 का पेपर होने वाला है उसमें कैसा क्वेश्चन आने वाला है, कहाँ से क्वेश्चन आने वाला है और क्या जो सिलेबस चेंज हुआ है उससे कोई इफ़ेक्ट पड़ा है कि नहीं पड़ा है, ठीक है। तो चलो ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते और इस वीडियो में आगे बढ़ते हैं। तो देखो सबसे पहले अगर हम बात करें जो हमारा NEET 2024 होने वाला है वो एनटीए कंडक्ट कराएगी। तो उसने पहले ही बोल दिया है कि जो हमारा NEET का सिलेबस रहेगा वो क्या रहेगा, न्यू एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग रहेगा, लेकिन उसमें कुछ टॉपिक्स को ऐड किया है ताकि जो है वो ओल्ड एनसीईआरटी से भी आ सकते हैं, ठीक है। क्योंकि बहुत सारे स्टेट बोर्ड में सिलेबस जो है वो चेंज नहीं हुआ, इस कारण से कुछ टॉपिक्स जो है वो रहने दिया गया है। तो क्या हमारा JEE mains में भी ऐसा कुछ हुआ है? तो देखो JEE mains में भी सेम अनाउंसमेंट था, लेकिन questions में क्या हुए हैं, questions में क्या हुआ है कि कोई भी ऐसा क्वेश्चन नहीं आया है जो कि आउट ऑफ एनसीईआरटी हो, मतलब जो न्यू एनसीईआरटी है उसके आउट ऑफ एनसीईआरटी हो, ऐसा नहीं हुआ है, ना ही केमिस्ट्री में ना ही फिजिक्स में, ठीक है। तो इस चीज़ को आपको ध्यान रख के चलना है कि जो हमारा NEET 2024 का जो पेपर होने वाला है वो JEE mains के बेसिस के तरह ही आएगा। जैसे हमारा जो NEET का क्वेश्चन आएगा वो जो है वो एनसीईआरटी से ही आएगा, आउट ऑफ एनसीईआरटी नहीं आने वाला है, ठीक है। तो आप वो न्यू एनसीईआरटी पे ही फोकस करो, ठीक। और कुछ टॉपिक्स के लिए आप जो है वो ओल्ड एनसीईआरटी को पढ़ सकते हो, जैसे आपका जो फैमिलीज़ है फ्लावर्स का, जो प्लांट्स का फैमिलीज़ है वो पढ़ लेना है आपको, कॉकरोच जो है वो पढ़ लेना है, क्योंकि देखो NEET ने एनटीए ने क्या कहा है कि कॉकरोच जो है वो सिलेबस से हटा दिया गया, मतलब एनसीईआरटी से हटा हुआ है, लेकिन NEET में आएगा, तो वो आपको देख लेना है। फिर anatomy of flowering plant and morphology of flowering plant जो है वो भी आपको देख लेना है, ठीक है, क्योंकि जो न्यू एनसीईआरटी है उसमें काफ़ी चेंजेज आया है, तो उन सब चीज़ों का आपको ध्यान रखना है, ठीक है। तो ये चीज़ है। फिर क्या आ, उसमें कैसे कैसे क्वेश्चन आए हैं और क्या चेंजेज होगा। देखो आपको स्टेटमेंट जो JEE mains हुआ था उसमें स्टेट स्टेटमेंट वाला भी क्वेश्चन बहुत सारा पूछा गया था। तो ऐसा अनुमान है कि जो हमारा NEET 2024 है उसमें भी स्टेटमेंट्स वाले क्वेश्चन आ सकते हैं।
तो इन चीज़ों पे ध्यान रखना कि आपको स्टेटमेंट वाले जो जितने भी questions होते हैं उस पर थोड़ा कॉन्सेप्ट बनाना है, ठीक है। प्रैक्टिस भी वैसा करना है ताकि स्टेटमेंट वाले क्वेश्चन जो है वो बन जाए। कुछ असर्शन रीजन भी आ सकते हैं आपके केमिस्ट्री एंड फिजिक्स में, क्योंकि JEE mains में भी देखा गया, पहले नहीं पूछा जाता था, लेकिन इस बार असर्शन एंड रीज़न भी पूछा गया है। तो उस चीज़ को भी ध्यान दे लेना कि असर्शन एंड रीज़न कुछ कुछ questions के आ सकते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ हो गया। तो मेन बात यहाँ पर क्या होगा कि JEE mains से आपको क्या समझना है कि आपका NEET 2024 का पेपर जो आएगा वो कैसा आएगा, सिलेबस के अंडर में ही आएगा, यानी कि हमारा जो सिलेबस है न्यू एनसीईआरटी है उसके अकॉर्डिंग ही आएगा। ज़्यादा क्वेश्चन जो है एनसीईआरटी से बाहर नहीं आएंगे और ना ना के बराबर एक दो क्वेश्चन आ जाते हैं तो वो छोटी सी बात है, लेकिन ऐसे जो आपका न्यू एनसीईआरटी है उससे ही आपका questions आने वाला है और इसमें कोई जो है वो चेंजेस नहीं होने वाला है, क्योंकि ऐसा ही पैटर्न हर साल फॉलो किया जाता है, ठीक है। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। तो आप यही करोगे कि आप न्यू एनसीईआरटी पे ही फोकस करो, ज़्यादा इधर उधर जो है फोकस मत करो। लेकिन हाँ, कुछ questions जो हैं उसको उसके लिए आप ओल्ड एनसीईआरटी पढ़ सकते हो, क्वेश्चन बैंक सॉल्व कर सकते हो, जो हमारा NEET प्रीवियस ईयर्स का क्वेश्चन बैंक है वो सॉल्व कर सकते हो, M T G I T और फिंगर टिप्स आप वो सॉल्व कर सकते हो, क्योंकि आ, इन सबों से आ, क्या हो जाएगा, आपका जो बचा हुआ पोर्शन रहेगा वो भी कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। तो यही चीज़ें मुझे इस वीडियो में बताना था। I hope आपको सारे चीज़ें समझ में आ गए होंगे और अब आप जो है न्यू एनसीईआरटी को ही फॉलो करोगे। तो बस आज के इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। और अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है तो इस वीडियो को लाइक करना और आप अच्छे से पढ़ाई करो, और मुझे इतना ही बोलना था। और अगर फिर भी आपको कोई कन्फ्यूजन रह जाता है तो आप कमेंट करना, अपने सभी दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर करो। और अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हो तो हमारे चैनल को भी लाइक सब्सक्राइब जरूर करना, क्योंकि हम लोग ऐसे ही अच्छे अच्छे कंटेंट्स आपके लिए बनाते रहते हैं। तब तक के लिए इस वीडियो में इतना ही। Thanks for watching.